हेलो दोस्तों, आज मैं आपके साथ एक यूनिक रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। आपने राजमा और छोले अलग अलग तो हमेशा ही खाए होंगे, पर आज मैं इनको मिक्स करके बनाने वाली हूँ। इसके लिए मैंने एक कटोरी राजमा और एक कटोरी छोले रात को भिगोए थे। ओवरनाइट भीगने के बाद ये अब ऐसे दिखते हैं। तो चलिए अब इन्हें पकाना रखते हैं। खाने में ये बहुत ही टेस्टी लगते हैं। आप इन्हें किसी भी चीज़ के साथ खा सकते हैं, चावल के साथ और या पूरी के साथ या फिर पराठे के साथ, रोटी के साथ, कैसे भी खा सकते हैं। तो मैंने अपने राजमा और छोले मिक्स डाल दिए हैं कुकर में और मैंने ऊपर उनसे एक इंच ऊपर पानी लिया है। इससे ज़्यादा पानी नहीं लेना है। आपको इसमें कुछ भी नहीं डालना है, ना सोडा, जो मीठा सोडा कहते हो आप, बेकिंग सोडा, कुछ भी नहीं डालना है। मैं सिर्फ इसमें डालने वाली हूँ नमक और हल्दी। इसमें मैं डालूँगी दो छोटे चम्मच नमक और एक छोटा चम्मच हल्दी। उसके बाद मैं इसे प्रेशर कुक करने के लिए हाई फ्लेम पर पकने के लिए छोड़ दूंगी और एक प्रेशर आते ही, यानी कि एक सीटी लगते ही उसके बाद मैं फ्लेम को लो कर दूंगी और लो फ्लेम पर मैं इसे 20 मिनट और पकाऊंगी। उसके बाद इसका प्रेशर अपने आप से निकलने दूंगी। हम प्रेशर को निकालेंगे नहीं, जब तक प्रेशर नहीं निकलता है हमें इसका ढक्कन नहीं खोलना है। इसी बीच हम इसका मसाला तैयार करेंगे। मसाला बनाने के लिए मैंने बहुत ही मिनिमम इंग्रेडिएंट्स रखे हैं, जैसे कि दो टमाटर लिए हैं, तीन मीडियम साइज़ के प्याज लिए हैं, एक छोटा सा टुकड़ा अदरक का और पाँच छः कली लहसुन की और दो तीन हरी मिर्च। छोलों की थिकनेस वगैरह के हिसाब से आप मसाले को एडजस्ट भी कर सकते हैं। मैंने इनको साफ़ कर लिया है। अब मैं इनको ग्राइंड करूँगी। इनका एक फ़ाइन या कोर्स पेस्ट बना लूँगी। उसके बाद मैं पेस्ट को भूनूंगी। और ये मेरा पेस्ट बनके तैयार हो गया है। तो अब मैं इसे भूनने की तैयारी करती हूँ। तो यहाँ पर मैंने लिया है दो बड़े चम्मच तेल, उसमें मैं ये पेस्ट डालूंगी। इस वक्त आप ज़रा सावधान रहिएगा, ये उछलेगा तेल। तो मैंने ढक्कन से ढकते हुए धीरे से उसमें पेस्ट छोड़ा है और मैं इसे सारा पेस्ट इसमें डाल दूंगी और मिक्स कर दूंगी। ये मैंने सारा पेस्ट इसमें डाल दिया। इसको धीरे धीरे चलाते हुए मैं इसे धीमी आंच पर पकाऊंगी। अब मैं इसमें कुछ मसाले डालूंगी, जैसे कि लाल मिर्च टेस्ट के हिसाब से, छोटा चम्मच हल्दी फिर से मसाले के लिए, मसाले के हिसाब से, और एक छोटा चम्मच नमक। आप नमक छोलों में चेक करने के बाद इस स्टेज पर नमक को एडजस्ट भी कर लीजिएगा। मैं इसमें अब दो चम्मच धनिया डालूंगी, सूखा धनिया, और इसको धीमे से मिक्स करते हुए धीमी आंच पर पकाऊंगी। इसको पकने में दस मिनट लग जाएंगे। आप सबसे इसे पकाइएगा, नीचे ना लगे आपका मसाला, जले नहीं, इसलिए बीच बीच में चलाते रहिएगा। अब देखते हैं हमारा मसाला पक चुका है या नहीं। देखिए मसाले ने तेल छोड़ दिया है, इसका मतलब ये पक चुका है। बहुत अच्छे से, बहुत खूबसूरत लग रहा है ये। अब इधर मेरे कुकर में प्रेशर भी निकल चुका है। देखते हैं राजमा और छोले की क्या कंडीशन है।
देखिए कितनी सॉफ्ट हो गए हैं ये, बिना किसी बेकिंग सोडा के या मीठा सोडा के बहुत ही अच्छे से पककर तैयार हुए हैं। मैंने ये मैश नहीं किए हैं यहाँ पर, आप चाहें तो इन्हें हल्का सा मैश कर सकते हैं। अब मैं अपने मसाले को अपने कुकर में ट्रांसफ़र कर दूँगी। इस स्टेज पर आप अपने राजमा और छोले की थिकनेस को एडजस्ट कर सकते हैं और मसालों को भी एडजस्ट कर सकते हैं। जैसे मुझे थोड़े ग्रेवी वाले पतले वाले चाहिए थे तो मैंने ज़्यादा पानी डाल दिया है, थोड़ा सा और पतला कर दिया उनको। अदरवाइज़ आप पानी और ज़्यादा मत डालिएगा, आपको थिक ग्रेवी खाने की आदत है। और उसको दो प्रेशर तक और पकाइएगा। तो देखिए दो प्रेशर तक पकाने के बाद मेरे राजमा और छोलों में पूरे फ्रेगरेंसेस और एनहेंसमेंट के साथ आ गए हैं। बहुत ही यमी लग रहे हैं देखने में। कलर देखिए कितना सुंदर आया है और ये खाने में भी उस उतने ही ज़्यादा, बल्कि उससे भी ज़्यादा, देखने से भी ज़्यादा टेस्टी लगेंगे। मैं आपको इनको सर्व करके बताती हूँ। आप इसमें और गार्निशिंग के लिए हरा धनिया डाल सकते हैं। आप इसे अपने घर पर ज़रूर ज़रूर ट्राई करें। ये बहुत ही सिंपल रेसिपी है, आपको कुछ एक्स्ट्रा एफर्ट नहीं करने हैं इसमें। Most of the college students बड़े आसानी से बना सकते हैं, जो अपने घरों से दूर रह रहे हैं और उनको बाहर का खाना खाते खाते परेशान हो गए हैं, घर का सिंपल खाना खाना है। तो ये बहुत ही सिंपल रेसिपी है। आज मैंने इसके साथ जीरा राइस बनाए हैं। मेरे जीरा राइस भी देखिए कितने खुले खुले हैं। अगर आपको जीरा राइस की रेसिपी देखनी है तो मेरी अगली वीडियो में देखिएगा। आने वाली वीडियोस में मैं आपको जीरा राइस की रेसिपीज़ भी बताऊंगी। उसके लिए आपको सब्सक्राइब करना पड़ेगा मेरा channel. Do subscribe my channel, like and comment, और बेल आइकन प्लीज़ ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा ताकि आपको नोटिफिकेशंस मिलते रहें। Thank you.